Hello everyone, welcome back to Rana Academy. तो जैसे आप जानते हैं कि लास्ट लेक्चर के अंदर हमने Exercise 5C के न्यूमेरिकल स्टार्ट किए हुए थे एंड जो पहले तेरह न्यूमेरिकल्स थे वो हमने डिस्कस कर लिए थे और आज के लेक्चर के अंदर हम उसके जो बाकी के न्यूमेरिकल्स हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, अब हम बात करेंगे बेटा Numerical नंबर 14 की। बहुत ही सिंपल न्यूमेरिकल है। कहते हैं कि हाइड्रोकार्बन है, contain 4 gram of carbon per gram of hydrogen. Per gram होता है कि 1 ग्राम ऑफ हाइड्रोजन है। Calculate the gram atom of each. Gram atom of each में ईच का मतलब होता है जैसे कि अगर 4 पॉइंट, देखिए सिंपल सी बात है, अगर 4.8 ग्राम ऑफ कार्बन है तो 4.8 डिवाइड बाय 12 आप कर देंगे तो पहले पार्ट का तो कार्बन के लिए आ जाएगा और 1 बाय 1 आप कर देंगे हाइड्रोजन के लिए। तो ये हमारा पहले पार्ट का आंसर है। बाकी आपको प्रॉपर दिखा देता हूँ। The gram atom of carbon जगह 4.8 divided by 12 that is 0.4 and, uh, G atoms of hydrogen जगह 1 by 1 that is equal to 1। तो बहुत सिंपल था। एम्पिरिकल फॉर्मूला निकालने के लिए मैंने आपको तरीका बताना है, एक बार एक को देख लीजिए। ये इकलौता ही क्वेश्चन है जिसमें ऐसा है, बाकी परसेंटेज के बेसिस पे तो आपको ऑलरेडी बता दिया हुआ है। इसके आने के चांसेस वैसे भी बहुत कम है, ज़्यादातर आपको परसेंटेज कॉम्पोजिशन के ही क्वेश्चन आएंगे क्योंकि सिलेबस के पर्सपेक्टिव से परसेंटेज कॉम्पोजिशन वाले ज़्यादा हैं आपके, आ, इसलिए मैंने इस पर ज़्यादा इंफसाइज भी नहीं किया है। थोड़ा सा ही बता देता हूँ आपको कि ये है क्वेश्चन तो मैंने कहा चलो करा देता हूँ, अदरवाइज तो मैं ना ही कराता, लेकिन चलिए कर लीजिए। तो एलिमेंट बेटा आपको कार्बन एंड हाइड्रोजन आपको देखो यहाँ पे दिया हुआ है एंड, uh, गिवन मास आपको 4.8 एंड 1 है, एटॉमिक मास मेरे पास थे। तो पहले मैंने इससे ग्राम एटम्स निकाल लें, ठीक है, ग्राम एटम कितने इसके प्रेजेंट है, तो 4.8 डिवाइड बाय 10 एंड 1 किया। फिर रेशियो के लिए वही करना है आपने जो आपने करना होता है। इन दोनों में से जो मिनिमम वैल्यू है जैसे कि 0.4 आपकी मिनिमम है, उन दोनों से दोनों को डिवाइड कर दीजिए, उनके रेशियो निकाल लीजिए, 2 एंड 5 आपको मिल जाएगा। एंड 2 एंड 5 कैसे निकला ये बात समझने की कोशिश करें। देखिए यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 2.5 है, तो क्योंकि ये डेसिमल में है और मुझे डेसिमल नहीं चाहिए इसलिए दोनों को 2 से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, जिसकी वजह से ये 5 बन गया और जिसकी वजह से ये 2 बन गया। तो सिंपलेस्ट रेशियो चाहिए होती है ताकि डेसिमल ना बने आपका। तो फाइनली बेटा कार्बन 2 है और हाइड्रोजन मेरे पास 5 है, तो ये हमारा एम्पिरिकल फॉर्मूला यहाँ पे बन जाता है। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। उसके बाद देखिए आप भी जानते हैं कार्बन मेरा 12 है, 12 इंटू टू करेंगे तो 24 आपके पास तैयार है। हाइड्रोजन 1 होता है तो 1 इंटू पाँच करेंगे तो 5 आ जाएगा। इन टोटल 29 आपके पास जो है वो इंपेरिकल मास आपका हो जाता है। वेपर डेंसिटी 29 है आपके पास, तो molecular mass, molecular mass twice of vapour density होता है डियर। तो टू इंटू ट्वेंटी नाइन अगर आप करेंगे तो नौ, नौ दूनी अठारह, एक कैरी फिफ्टी एट, ये आपके पास आ गया। तो फिर हम क्या फाइंड करते थे, एन। एन क्या था आपके पास, molecular mass divided by empirical mass जो कि 29, तो आंसर 2 ही आता है। तो जो भी ये दिख रहा है इसके पैरों में 2 लग जाएगा तो आंसर आ जाएगा सी फोर एच टेन। तो ये फाइनल आंसर है आपका।
यार एक काम करो यार, मैं आपको ना इजी <laughs> दिखा देता हूँ, एकदम से बहुत कुछ दिखा दिया आपको मैंने। तो मतलब क्या है देखो, मतलब ये है, तो एम्पिरिकल फॉर्मूला जो है मास का 29, मैंने उसके बाद मोलिकुलर मास निकाला तो 58 मेरे पास आ गया, ठीक है। फिर मैंने उसके बाद एन फाइंड किया जो कि हमारे पास मोलिकुलर मास जैसे कि 58 डिवाइड बाय एम्पिरिकल मास 29, आप दोनों को डिवाइड करेंगे तो 2 आ जाएगा। तो फर्स्ट उसके बाद था सी टू एच फाइव था, ब्रैकेट में एन आ जाएगा नीचे, एन हमारा 2 है, तो जिसकी वजह से फाइनल आंसर आपके पास सी फोर एच टेन आपको मिल जाता है। पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको इसके बहुत सारे क्वेश्चन बताए थे, बहुत सिंपल है, आसानी से आप कर सकते हो, प्लीज़ इसकी प्रैक्टिस करना। कोई भी क्वेश्चन है, I don't think कभी आपको प्रॉब्लम आएगी। अब हम बात करते हैं इसकी, कहते हैं 0.2 gram of silicon combines with 21.3 gram of chlorine and find the empirical formula of the compound formed. हाँ, ये थोड़ा ध्यान से देखना, देखिए कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले 0.2 ग्राम ऑफ सिलिकॉन, ठीक है, अगर मैं इसको थोड़ा ध्यान से देखूँ तो पहली बात इसको समझें ये क्या है। तो 0.2 ग्राम एटम ऑफ सिलिकॉन मतलब given mass divide by molecular mass, ठीक है। मेरे को ना यहाँ पर क्लोरीन कितना है वो दिया हुआ है 21.3 ग्राम, यहाँ पे ग्राम एटम दिया हुआ है। तो ग्राम एटम को जो फॉर्मूला होता है वो होता है given mass divide by molar mass या मोलिकुलर मास। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने गिवन मास को कैलकुलेट किया। तो गिवन मास जो है वो होता है molecular mass into the gram atom, ठीक है। वैसे तो आप चाहें तो ये Numerical अवॉइड कर सकते हैं, नहीं करना मत करो, लेकिन आपको दिया हुआ है तो मैं इसको करवा रहा हूं। तो देखिए, तो given mass into molecular mass करेंगे तो हमारे पास आएगा 5.6 ग्राम, बस बात खत्म। उसी बात, उसके बाद अभी एक स्टेप और करना है हमने, फिर हमें ग्राम एटॉमिक जो ग्राम एटम रेशियो जो है वो मुझे फाइंड करनी होती है। अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो ये क्या चीज़ है मैं वो समझा देता हूँ आपको। हुआ कुछ नहीं है, हमने आ, आ, सबसे पहले बात क्या है, देखिए हमारे पास होता है बेटा गिवन मास, ठीक है, उसके बाद आता है मॉलिक्यूलर मास, ठीक है, ये ग्राम एटम के बराबर होता है। अब ये आपको 0.2 दिया हुआ है और आप इससे मल्टीप्लाई कर दो तो गिवन मास आपको मिल जाएगा। तो ये मेरा 5.6 ग्राम मुझे मिल जाता है यहाँ पे, ठीक है। फिर मुझे ग्राम एटॉमिक रेशियो निकालनी होती है। जो ग्राम एटॉमिक रेशियो होती है वो क्या होती है, वो होती है given mass by atomic mass. तो गिवन मास मेरा 5.6 है और सिलिकॉन का एटॉमिक मास होता है 28, तो जब उसने सॉल्व किया तो 0.21 मुझे मिल गया, ठीक है। यही चीज जब मैं क्लोरीन के लिए करूँगा तो मुझे एटॉमिक, जब मैं क्लोरीन के लिए करूँगा तो मैं डायरेक्ट ये करूँगा, ये मैं स्किप कर दूँगा क्योंकि मुझे डायरेक्टली दी है वैल्यू 21 पॉइंट जी। तो क्लोरीन के लिए मैं जब मैं ग्राम एटॉमिक रेशियो निकालूँगा, अब बोलेंगे सर क्यों निकाल रहे हो ग्राम एटॉमिक रेशियो, क्योंकि वहीं से तो रेशियो इनकी आपस में निकलेगी, सिंपलेस्ट रेशियो भी तो निकालनी है ना मेरे को इस वजह से। तो गिवन मास मुझे कितना दिया हुआ है इसका, मुझे दिया है twenty one point one point three और नीचे बेटा 35.5 जो इसका एटॉमिक मास होता है, तो 0.63 मेरे को मिल जाएगा। डन। अब 0.63 से मुझे इन दोनों को डिवाइड करना है, ठीक है। जब मैं इन दोनों को डिवाइड करूँगा तो जो मुझे सिंपलेस्ट रेशियो मिलेगी सिलिकॉन इज टू क्लोरीन की, जब इन दोनों की रेशियो निकालता हूँ तो मुझे जो आंसर बेटा वो वन इज टू थ्री मिलता है, इसलिए मेरा silicon chloride S I C L three मेरे को यहाँ पे फाइनली मिल जाएगा। तो इस तरह से बेटा आपने ये वाला Numerical सॉल्व करना था। Numerical नंबर 16, देखो आपको ज्यादातर जो Numerical आते हैं वो यही आएँगे, vapour density, molecular formula, empirical formula, percent जो है परसेंटेज, परसेंटेज कॉम्पोजिशन, क्योंकि सिलेबस में ही लिखा है भाई, वो ग्राम ग्रूम वाला नहीं आएगा आपको, है Numerical सिलेबस का पार्ट नहीं है बट आपके उसके अंदर है तो मैंने करवा दिया, क्योंकि बाई चांस कभी आगे सिलेबस में कभी आ गया तो आप मुझे ये ना पूछो सर ये क्वेश्चन नहीं कराया, तो मैंने करा दिया आपको, ठीक है। सो देखिए Numerical नंबर 16 देखिए, कहता है कि gaseous, uh, hydrocarbon contains 82.76 percentage of carbon, ठीक है कोई बात नहीं। Uh, given that is vapour density 29, find the molecular formula. अभी ये सभी चीजें हमें पता है यार। देखिए परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन अगर आपने निकालनी है, कार्बन तो हमें पता ही है, हाइड्रोजन निकालनी तो 100 से माइनस कर दो, आपको 7.27 मिल जाएगा। क्योंकि जब हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं तो हाइड्रोकार्बन मतलब उसमें हाइड्रोजन एंड कार्बन दोनों है, कार्बन बताया हुआ हाइड्रोजन नहीं बताया था, तो 100 में से हमने उसको माइनस कर दिया। बाकी सेम वही चीज है यार, परसेंटेज दे दिया, एटॉमिक वेट हमें पता है, डिवाइड कर लिया, डिवाइड करने के बाद सिंपलेस्ट रेशियो हमने निकाल ली, यहाँ पे 1 आया, यहाँ पे 2.5 आया। मैंने कहा था कि 2 पॉइंट पॉइंट्स के फॉर्म में नहीं होना चाहिए, इसलिए हमने फाइनली इसको 2 से मल्टीप्लाई किया, इसको भी 2 से मल्टीप्लाई किया तो ये 2 आ गया, ये 5 आ गया, तो फाइनल आंसर आया सी टू एच फाइव। फिर हमने एम्पिरिकल मास निकाला, वेपर डेंसिटी को 2 से मल्टीप्लाई किया, फिर एन फाइंड किया, उस एन के एन को मैंने एम्पिरिकल फॉर्मूला से मल्टीप्लाई करके अपना मोलिकुलर फॉर्मूला निकाला। ये सारा प्रोसीजर आपको पता है। और अब आप देख लीजिए जितने प्रीवियस क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं सारे के सारे वही आए हैं, यही आए हैं आपके, और यही आएँगे और यही आते रहेंगे, ठीक है। इसलिए ढंग से इनको प्रैक्टिस कर लेना।
ठीक है, तो देखिए जैसे मैंने आपको कहा था, तो एम्पिरिकल फॉर्मूला मेरा ये आया हुआ है। मोलिकुलर फॉर्म, एम्पिरिकल फॉर्मूला का वेट 29 है, वेपर डेंसिटी 29 है। वेपर डेंसिटी को आपने 2 से मल्टीप्लाई करना ताकि मोलिकुलर मास आपका आ जाए। एन जो होता है मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिवाइड करके 2 आएगा। और molecular formula N times of empirical formula होता है, 2 से मल्टीप्लाई करके सी फोर एच टेन आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये हमने ऑलरेडी कर लिया है। समझ में आ रहा है ना हमने क्या किया यार, इतने सारे क्वेश्चन और Numerical हमने इसी तरह ही किए हैं, सारे ऐसे किए हमने। गुड, अब हम बात करते हैं इसकी। कहते हैं कि in a given compound of magnesium and nitrogen 18 gram of magnesium combined with 7 gram of nitrogen, reduce the simplest formula by answering the following question. How many gram atom, फिर ग्राम एटम वाला आ गया यार, equal to 18 gram, how many gram, ये अब ये क्वेश्चन नहीं आएँगे आपको, बट फिर भी चलो है आपका पार्ट तो मैं बता रहा हूँ। Let us start with the first question. How many gram atoms of magnesium are equal to 18 gram. अब जो भी आपका, अ, दिया जाता है 18 ग्राम, उसको उसके ही, अ, जो ग-, ग्राम मोलिकुलर वेट होता है उसके साथ उसको डिवाइड कर दो, वही उसका आंसर होता है। तो 0.75 आ गया। सेकंड पार्ट में how many gram atom nitrogen, 7 gram को 14 से डिवाइड कर दो तो वो उसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट में कहता है कैलकुलेट द सिंपल रेशियो, जो भी आपके आंसर आए थे 0.75, 0.5, उनकी रेशियो निकाल लीजिए। वन इज टू वन पॉइंट फाइव आएगा। आपको पता है कि वन पॉइंटों में नहीं होना चाहिए, इसलिए दोनों को टू टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो टू इज टू थ्री आपका आंसर आ जाएगा और finally M G three N two आपका आंसर आ जाता है। तो ये हमने ना भी करो चलता है, बट आपको basically percentage composition, empirical formula, molecular formula, vapour density, उसके ऊपर आपको क्वेश्चन आएँगे। बेरियम क्लोराइड क्रिस्टल कंटेन 14.8% जो water of crystallization, find the number of molecules of water of crystal पर, पर मॉलिक्यूल। हाँ ये हो सकता है, देखिए कैसे। बेरियम क्लोराइड जो है ना B A C L two dot, X H two O, इसमें एक्स कितना है ये फाइंड करना है। कैसे करेंगे, देखिए barium plus twice of chlorine plus X into H two O. अब एच टू जो दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, इनका जो सम है वो 18 होता है। क्लोरीन जो है, अब देखिए यहाँ पे टू इंटू आएगा, इसके बीच में ना मल्टीप्लाई का साइन है, two into thirty five point five. और बेरियम का तो आपको पता ही है बेटा ये 137 इसका मास नंबर होता है। इनको आप प्लस करेंगे, प्लस करने के बाद 203 प्लस 18 इंटू एक्स आएगा आपके पास। ठीक है, कंटेन वाटर, कितना कंटेन वाटर करता है, कहता है कि यार 14.8% ऑफ वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, 14.8% जो है वो पानी होता है। ठीक है, तो जो भी हमारे पास आंसर आया उसका हमने 14.8% निकाल लिया, मतलब इसका हमने क्या निकाल लिया, 14.8% निकाल लिया, वो हमने 18x के बराबर कर दिया। अब 18x क्या है, 18 जो है वो है पानी इंटू एक्स, मतलब एक्स है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो 18 इंटू एक्स कर दिया हमने। ठीक है, अब हमने क्या किया, इसको सॉल्व किया, सारे को सॉल्व करने के बाद फाइनली एक्स जो आया हमारे पास आ गया 2 मॉलिक्यूल्स, और इस तरीके से आपने इसको सॉल्व करना था। समझ में आया? देखिए क्या किया, मेरा पूरा एक मॉलिक्यूल दिया हुआ है, उस पूरे का मास पहले मैंने निकाल लिया इन टर्म्स ऑफ एक्स ही।
और मैंने उसको कहा कि भाई इसका 14.8 जो परसेंट है, परसेंट कैसे निकालते हैं, डिवाइड बाय 100 करते हैं ना, इसका 14.8% जो है, ठीक है ना, और हाँ ये वाला, वो उसका मुझे कितने पानी के मॉलिक्यूल्स के बराबर होगा। तो मैंने कहा यार एक पानी का जो मॉलिक्यूल है वो 18 ग्राम का होता है, तो कितने होंगे वो एक्स मैंने फाइंड करना था, तो उसके बराबर ही कर दिया मैंने, तो बस मैंने उसको फाइंड कर लिया वहाँ से, ठीक है। दोनों को इक्वेट करके अपना आंसर निकाल लिया। It's very simple thing, आराम से आप कर सकते हो, और मैंने ये कर लिया। फिर आता है urea is a very important nitrogenous fertiliser, its formula is C O N two H four. So calculate the percentage of nitrogen in urea, ये सब आपको दिया हुआ है। तो बेसिकली, uh, क्या कहते हैं परसेंट, हाँ ये, ये वाला ठीक है। तो सबसे पहले बेटा मोलर मास ऑफ यूरिया आपको मतलब फाइंड करना है 60 ग्राम, आपको परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन, अब ये तो आपको पता ही है यार कि हमारे पास दो यहाँ पे नाइट्रोजन है, तो टू इंटू फोर्टीन करेंगे ट्वेंटी एट आ जाएगा, twenty eight, uh, divide by sixty जो भी इसका मास होता है इंटू हंड्रेड आपने करना है, तो ये परसेंटेज आ गई नाइट्रोजन के मेरे पास, ठीक है। अब है determine the formula of the organic compound if its molecular, if its molecule contain 12 atom of carbon, the percentage composition of hydrogen oxygen are 6.48 and 51.42 respectively. ये सारा आपको मैंने करके बता दिया और मैं बार-बार नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं कितनी बार आपको ये चीज़ ही रिपीट कर रहा हूँ बार-बार, शायद आप भी बोर हो जाएंगे क्योंकि हमें पता है कि सी एच ओ है, परसेंटेज है, एटॉमिक मास, एटॉमिक रेशियो, छोटे नंबर से तीनों को डिवाइड आ गया, फॉर्मूला बन गया आपके पास, ठीक है। तो ये क्लियर है ना आपको। और क्योंकि एक कंपाउंड, क्योंकि 12 एटम ऑफ कार्बन से, हाँ ये एक्स्ट्रा चीज है क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है कि इसके अंदर जो कार्बन है वो, अ, 12 कार्बन है, तो यहाँ पे एक शो कर रहा है, अगर 12 है तो इसका मतलब अगर सभी को 12 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो 12 फिर 12 इंटू 2 करूंगा तो मेरे पास बेटा हाइड्रोजन जो है 24 हो जाएंगे, ऑक्सीजन 12 हो जाएगा, तो इस तरह से आपका फॉर्मूला तैयार हो जाएगा। एंड उसके बाद ये कहते हैं a compound with the empirical formula AB2 has the vapour density equal to its empirical formula weight, ठीक है। तो what its molecular formula, कहता है since the empirical formula is equal to the vapour density, we know the vapour density is half the molecular mass, हमें पता ही है। सो इस, इसका मतलब है n को जो है, uh, so we have n equal to 2, n 2 ही होगा, 100% है यार, उसका हाफ है तो, तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो होगा इसका डबल होगा, that is B two A two B four. तो देखिए बात करेंगे बेटा बी पार्ट की, a compound with empirical formula A B has vapour density 3 times its empirical formula weight, find the molecular formula. देखिए बेटा सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो आपका ट्वाइस ऑफ वेपर डेंसिटी होता है। पहले तो आप ये इस बात को समझें। उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो एन है वो होता है molecular weight divide by empirical weight.
अब इसने साफ दिया है कि एम्पिरिकल वेट जो है वो वेपर डेंसिटी का डिवाइड बाय थ्री है, क्योंकि उसने बोला वेपर डेंसिटी थ्री टाइम्स है एम्पिरिकल वेट का ना, तो मतलब एम्पिरिकल वेट वेपर डेंसिटी का डिवाइड बाय थ्री है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ मोलिकुलर वेट की जगह पे लिख सकता हूँ ट्वाइस ऑफ वी डी और नीचे लिख सकता हूँ V D divide by three. तो वी डी से वी डी कैंसिल हो गया, थ्री ऊपर चला गया तो आंसर आ गया सिक्स। और क्योंकि एन सिक्स आ गया इसलिए हमारे पास ए बी जो है एम्पिरिकल फॉर्मूला उसका सिक्स नीचे लगा दूंगा तो बन जाएगा ये ए सिक्स बी सिक्स। तो इस तरह से बेटा बी पार्ट का आपका आंसर आ जाता है। ठीक है, सी पार्ट में कहता है कि 10.47 gram of carbon contain 6.25 gram of metal A and rest non metal B, calculate the empirical formula. तो बेटा देखो कंपाउंड आपको दिया हुआ है 10.47 ग्राम, मेटल दिया हुआ है तो नॉन मेटल माइनस करके निकाल लेंगे, ये आ गया है। बाकी उसको पता है एटॉमिक वेट हमें जो है वो दिए हुए हैं ए और बी का, रिलेटिव रेशियो हम निकाल लेंगे। फिर सिंपल रेशियो निकालने का तरीका बताया था, छोटे नंबर से दोनों को डिवाइड कर दो वो निकल जाएगा। बाद में फॉर्मूला निकालना कौन सी बड़ी बात है, वो हमारे लिए बहुत ही आसान बात हो जाती है। 22 नंबर में कहता है बेटा कि a hydride of nitrogen contain 87.5% of by mass of nitrogen, determine the empirical formula of this uh, compound. देखिए a hydride of nitrogen contain इतने परसेंट ऑफ नाइट्रोजन, देखो नाइट्रोजन तो बता दिया बट हाइड्रोजन क्या होगा, 100 माइनस ये हो जाएगा ना, बस वहीं की हेल्प से चलेंगे। तो देखिए एटॉमिक रेशियो जो है वो हो जाएगा 87.5 बाय 14, 6.25, और बाकी जो बच गया 100 माइनस करेंगे अगर, देखिए अगर मैं 100 माइनस 87.5 करता हूँ तो 12.5 मुझे मिलता है, तो डिवाइड बाय वन करूँगा तो 12.5 आएगा। अब इन दोनों में से छोटा कौन, ये 6.25, इन दोनों को डिवाइड कर दीजिए, डिवाइड करने के बाद जो रेशियो आएगी वो वन इस टू आएगी और फाइनली आपके पास आ जाता है एन एच टू। ठीक है, चाहे आप वो टेबल जो मैं बताता हूँ वैसे कर लीजिए, चाहे आप ऐसे कर लीजिए, एक ही बात होती है, आपको आपको आंसर लेकिन मिल जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है कि a compound has oxygen, sulphur, hydrogen, zinc and relative molecular mass of the compound आपको दिया हुआ है। Find the molecular formula of the compound and assume that all the hydrogen is present, uh, present as water of crystallization. तो सबसे पहले देखो एलिमेंट आपको सब दिए हुए हैं, ये परसेंटेज है, ये एटॉमिक मास है, ये एटॉमिक रेशियो है। सबसे छोटे से डिवाइड किया, आपके पास यहाँ पे जब आप इसको सॉल्व करते हैं तो ये आपके पास फाइनली बन जाता है। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी, ये तो आप कर सकते हो, राइट। नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलता हूँ। अब एम्पिरिकल फॉर्मूला जो है उसका मास निकाला जो कि आया 287.37, ठीक है। मोलिकुलर मास जब है वो भी हमें वही दिया हुआ है। जब एन को फाइंड किया तो हमारे पास 1 आया और तो एन वन आया तो मोलिकुलर फॉर्मूला जो है वो हमारा ये वन ईयर, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। फिर हमने देखा यार कि हमारे पास जिंक सल्फेट है डॉट, फिर इसमें से जब सेवन कॉमन निकाला तो वो सेवन एस टू ओ बना, क्योंकि वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन प्रेजेंट है ना इसमें, लिखा है इसमें assuming that all the hydrogen is present as water of crystallization, इसलिए फाइनली हमारे पास सेवन एच टू ओ की फॉर्म में हमने उसको लिख दिया। तो ये है हमारा final molecular formula. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हमने ये सारे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना था। सो फाइनली हमने अपने जितने भी न्यूमेरिकल्स थे फ्रॉम Exercise 5C वो डिस्कस कर लिए हैं एंड I hope आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपने ये न्यूमेरिकल सॉल्व करने थे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.